नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सबका स्वागत है KIROSHA ACADEMY के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे। सो जी हाँ दोस्तों, कल आपको एक वैकेंसी रिक्रूटमेंट के बारे में इंफॉर्मेशन मिली होगी Haryana nursing tutor, public health nurse tutor, sister tutor के बारे में। उसके बारे में फैक्ट्स जानेंगे कौन कौन अप्लाई कर सकता है। तो चलिए देखते हैं दोस्तों, जो वैकेंसी थी वैकेंसी थी कल शाम को आपको मिली थी director directorate medical education and research Haryana. Public notice था, 15 मार्च को ये रिलीज किया गया था। Application are invited for vacant post of the sister tutor, public health nurse tutor. Post can be increase और डिक्रीज, बढ़ सकती है घट सकती है। ये कहाँ से? From the retired nursing staff. कौन से रिटायर्ड nursing स्टाफ और रिटायर्ड nursing स्टाफ कौन से हो सकते हैं? प्रिंसिपल हो सकते हैं, पीएचएन हो सकते, ट्यूटर हो सकते हैं, sister tutor. As per the requested criteria and eligibility of the post, वो आगे जानेंगे। समझ में आगे? तो ये वैकेंसी क्या फ्रेशर के लिए है? तो नहीं दोस्तों, आपके लिए नहीं है। ये वैकेंसी है किसके लिए? तो जो स्टाफ रिटायर्ड हो चुके हैं, एक रिक्रूटमेंट ड्राइव चलाया गया है और ये वैकेंसी किस पे है? कॉन्ट्रेक्चुअल बेस पे है। तो देखो, ऐसा होना तो नहीं चाहिए, बेरोजगारी भरमार है यहाँ पे और अभी गवर्नमेंट रिटायर्ड स्टाफ को भी मौका दे रही है। तो चलो देखो भाई उनके लिए क्या है। सिस्टर ट्यूटर, जो जो रिटायर्ड स्टाफ है वो ये फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। कौन से स्टेट के कर सकते हैं वो भी मैं बताऊंगा। सिस्टर ट्यूटर की 28 पोस्ट थी, पीएचएन ट्यूटर की 21 पोस्ट थी और tutor in the state government of the nursing सेफिडॉन gene for ANM and GNM course only की 22, टोटल 71 पोस्ट थी भाई साहब। और ये वैकेंसी कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस है। इनिशियल कॉन्ट्रैक्ट वन ईयर का होगा, इनिशियल कॉन्ट्रैक्ट वन ईयर का होगा। कौन आपके रिक्रूटमेंट को, आपकी ज्वाइनिंग को कौन डिसाइड करेगा? तो ये पांच कमेटी बनाई गई है। Directorate P H P G I M S Rohtak, directorate Karnal के लिए directorate S K H S H K M G M C Nuh, directorate Faridabad, directorate देखें सोनीपत। तो ये वाली कमेटियां डिसाइड करेगी किसको रिक्रूट करना है। Application should be complete in all respect along with the certificate testimonial. मतलब आपको ऑफलाइन फॉर्म है, इसके नीचे वो अप्लाई करना है। अगर आपको चाहिए ये पूरा फॉर्म तो आप eight five zero two eight zero six five zero eight zero पे व्हाट्सएप पे मैसेज करें। इंटरव्यू होगा क्या? रिटर्न एग्जाम होगा? तो नहीं, यहाँ पे इंटरव्यू होने वाला है। जी हाँ, और देखेंगे मतलब बेरोजगार वालों के लिए तो लगी पड़ी है, कुछ नहीं है भाई साहब, ये रिटायर के लिए है। Retired nursing staff from the government of Haryana, कौन कौन अप्लाई कर सकते हैं? या तो retired nursing staff government of Haryana से होना चाहिए, government of India, central government और कोई भी state government employee are eligible to apply, कोई भी अप्लाई कर सकता है। Retired nursing staff will kept in contract, एक साल का कॉन्ट्रैक्ट है, एक्सटेंडेबल रहेगा, इसको बढ़ा सकते हैं। पे कैसा रहेगा? Retired nursing staff will be standard formula of the last draw minus pension. आपकी last L last payment slip थी उसमें से जितनी पेंशन मिल रही है उसको घटा देंगे, और इसके बाद जो बचेगा वो आपका पेमेंट हो जाएगा। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया सेम रहेगा as per the regular recruitment. तो आपकी एज रिलैक्सेशंस क्या है वो सब चीज़ें मिलेगी। एज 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 से रिलेट रिलैक्सेशन तो क्या मिलेंगे, साठ साल के हो गए तभी तो रिटायर्ड हुए आप, आ, मतलब आपके ये बेनिफिट भी मिला जाएगा कैटेगरी वाला भी 71 पोस्टों पे। आई होप ये आपके डाउट क्लियर हो गए। तो फ्रेशर के लिए अप्लाई नहीं कर सकते, ये ओनली जो रिटायर्ड स्टाफ था उनके लिए। इसी तरह की क्विक अपडेट के लिए और डाउट सॉल्विंग प्रोसीजर के लिए KIROSHA ACADEMY को सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों। बहुत सारी nursing वैकेंसी है nursing ट्यूटर से, उसके लिए भी आप KIROSHA ACADEMY ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। Thank you very much.